हेलो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी टमाटर बिल्कुल स्वस्थ होगे और बिल्कुल ज़बरदस्त होगे, बिल्कुल लाल लाल होगे। ओके, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 17.2। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन है, उसको ध्यान में रखते हुए मैं कुछ कुछ बता देता हूँ। चलो देखो, इंस्ट्रक्शन ये है कि यदि आप प्रचंड विद्वान हैं तो कृपया मेरे वीडियो से दूर रहना, क्योंकि आप सोचोगे कि फटाफट स्पीड में पढ़ा के निकलूँ तो वैसे नहीं हो पाएगा। मैं ऐसा मान के पढ़ा रहा हूँ कि कोई आठवीं का विद्यार्थी पढ़ने बैठा है और वो सीखने बैठा है कि एक्सरसाइज 17.2 आखिर बनेगा कैसे, क्या इसके अंदर में कॉन्सेप्ट है। ओके, दूसरा ये कि अगर आपको स्क्रीन ये जो दिख रहा है, अगर आपको धुंधला दिख रहा हो तो थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेना, ठीक है। यदि मैं मुझे आपको लग रहा है कि बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं तो थोड़ा सा क्या कर लेना, आप स्पीड बढ़ा लेना वीडियो की, ठीक है। यूट्यूब में दोनों फैसिलिटी रहती है, क्वालिटी बढ़ाने की, यानी कि वीडियो को और भी क्वालिटी बढ़ा के साफ़ सुथरा देखा जा सकता है और स्पीड बढ़ा के भी देखा जाता है, फटाफट देख, देखा भी जा सकता है। तीसरा इंस्ट्रक्शन ये, आप किसी भी माध्यम के विद्यार्थी हो, चाहे हिंदी हो, इंग्लिश हो या फिर आत्मानंद स्कूल के हो, किसी भी माध्यम के विद्यार्थी हो, अगर छत्तीसगढ़ स्टेट बोर्ड के आप अगर विद्यार्थी हो तो ये जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, है ना, जो वीडियो सीरीज चल रहा है, कंप्लीट आपको समझ में आने वाला है। यदि आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप अच्छे से तैयार नहीं हैं, या फिर हो सकता है मेरे अंदर भी कुछ तरह किसी तरह का आ, मतलब ऐसा मेरे पास अभी स्किल नहीं आ पाया है कि जो जिससे मैं आपको समझा पाऊँ। चलो तो फटाफट से हम लोग क्या करते हैं, आ, स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 17.2 को। तो देखो ज़रा क्या लिखा हुआ है, पहला नंबर, ये सब प्रॉब्लम्स जो भी हैं इन प्रॉब्लम्स को अपने बुक से ज़रूर मैच कर लेना, ठीक है। चलो तो सेकंड आ जाते हैं यहाँ पे। चलो फटाफट से अब देख लेते हैं कि क्या क्या कैसे कैसे हम लोग बनाते चलेंगे, ठीक है। मैं अपने आप को थोड़ा सा इधर सजा लेता हूँ ताकि मैं अच्छा दिखूँ, सॉरी। चलो अब यहाँ पे आगे चलते हैं, देखते हैं फटाफट से क्या क्या चीज़ें यहाँ पे दी जा दी रही है, दिया गया है। ओके चलो जी, तो सबसे पहले आपको दिया हुआ है क्या, एक्सरसाइज 7.2 का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि show the following fraction number on number line. आपको नंबर लाइन पे जो जो फ्रैक्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, थ्री बाई फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, सिक्स बाई फाइव यहाँ दिया हुआ है, सेवन बाई एट। तो जो जो फ्रैक्शन दिया हुआ है इन सभी फ्रैक्शन को आपको किस पे दिखाना है, नंबर लाइन के ऊपर में दिखाना है। तो सर चलो थ्री बाई फाइव है, क्या है, थ्री बाई फाइव, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को हमें क्या करना है, नंबर लाइन पे दिखाना है। तो सबसे पहले आपको ये नंबर लाइन समझ में आया, यानी कि नंबर लाइन पे जो नंबर लिखा जाता है, ठीक है, किस पे, लाइन पे जो नंबर लिखा जाता है उसी को क्या बोला जाता है, नंबर लाइन, ठीक है। अब चलो पहला नंबर प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं, तो देखना है आपको, ये पहला नंबर हम लोग देखने जा रहे हैं। चलो देखो जरा, आपका लिखा हुआ है थ्री बाई फाइव, तो देखो ये स्मॉलर है और ये क्या है, ग्रेटर है, ये स्मॉलर है और ये ग्रेटर है। तो फटाफट से पहले नंबर लाइन खींच लेते हैं।
आपको ये इसको कैसे खींचना है, आपको इसको स्केल से खींचना है। कैसे खींचना है, स्केल से खींचना है, ठीक है। अब चलो मान लो कि मैंने यहाँ पे क्या लगा लिया, जीरो, यहाँ पे लिख लिया जीरो। इधर में आपका क्या होता है, इधर में आपका माइनस वाला नंबर चलता है और इधर में आपका कैसा वाला चलता है, प्लस वाला नंबर चलता है। कैसा, प्लस वाला चलता है। चलो तो थ्री बाई फाइव, तो जब देखो जरा ये ऊपर वाला क्या है, स्मॉलर है। स्मॉलर मतलब क्या होता है, छोटा, और नीचे वाला फाइव जो है वो क्या है, ग्रेटर है। क्या है, ग्रेटर, ठीक है। स्मॉलर मतलब छोटा और नीचे में ग्रेटर है यानी कि बड़ा है। तो देखो ऊपर वाले को नोमिनेटर बोलते हैं, हिंदी में अंश बोलते हैं, नीचे वाले को इंग्लिश में डिनोमिनेटर और हिंदी में क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं। तो अंश बट्टे हर और इंग्लिश में नोमिनेटर बाई डिनोमिनेटर, ऐसे चलता है। ये बात समझ में आ गया। तो चलो जब भी आपका ऊपर वाला छोटा रहे नीचे वाला ग्रेटर रहे, ऊपर वाला स्मॉलर और नीचे वाला ग्रेटर रहे, तो आपका जो ग्राफ बनेगा वो जीरो और वन के बीच में, आपका जो नंबर लाइन बनेगा जीरो और वन के बीच में, जीरो और वन के बीच में बनता है। याद रहेगा ये चीज़। मैंने क्या कहा कि जब भी ऊपर वाला छोटा रहेगा, ठीक है, तो आपका जो नंबर लाइन होगा वो क्या होगा, जीरो और वन के बीच। ये कैसा नंबर है, पॉजिटिव है, तो इसलिए किधर बनेगा, पॉजिटिव साइड की तरफ। किधर बनेगा, पॉजिटिव साइड की तरफ। इधर पॉजिटिव रहता है आपका, क्लियर है। इधर में क्या रहता है, पॉजिटिव रहता है, ठीक है। अगर यही माइनस यहाँ लग रहा था, माइनस थ्री बाई फाइव, तो ये किधर बना, किधर बनता, जीरो के इस साइड में बनता है, क्योंकि माइनस वाले नंबर इधर बनते हैं। बात समझ में आई। तो इत्तेफाक से ये पॉजिटिव नंबर है तो किधर बनेगा, जीरो के इस साइड में। क्लियर हुआ। अब बात आती है कि मैंने कहा कि जीरो और वन के बीच में बनेगा इसका number line three by five. कब, जब ये ऊपर वाला छोटा रहता है तब। तो यानी कि जीरो से लेके वन तक। अब बात आती है कि जीरो से लेके वन तक में मुझे दिखाना है थ्री बाई फाइव, तो कैसे दिखाऊंगा, तो देखो जरा जीरो से लेके वन तक में आपको क्या करना है, आपको निशान लगाना है। कितने पार्ट में बांटना है, फाइव पार्ट में। जितना डिनोमिनेटर रहेगा नीचे में जितना दिया रहेगा उतने ही पार्ट में यहाँ से लेके यहाँ तक को बांटना है। क्लियर है, और भी इक्वली। तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव हो गया। देखो ध्यान से, यहाँ से यहाँ वन, यहाँ से यहाँ टू, यहाँ से यहाँ थ्री, यहाँ से यहाँ फोर, यहाँ से यहाँ फाइव। ये देखो यानी कि आपको चार लाइन, एक दो तीन चार लाइन खींचे तो ये यहाँ से यहाँ फाइव पार्ट में बट गया। याद रहे वन टू थ्री फोर और ये रहा पांचवा, मैंने वन यहाँ लिखा है। क्लियर बातें समझ में आई। चलो तो यहाँ से शुरू होता है। इस पहले वाले को बोलते हैं वन बाई फाइव, इसको क्या बोलते हैं, वन बाई फाइव। इसको क्या बोलेंगे, टू बाई फाइव। याद रहे जितना डिनोमिनेटर लिखा रहता है उतना ही डिनोमिनेटर नीचे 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 चलते रहता है। और जीरो के बाद यहाँ से शुरू होता है one by five, two by five, ठीक है। यहाँ है आपका थ्री बाई फाइव, यहाँ लिखेंगे हम लोग फोर बाई फाइव और यहाँ हो जाता है आपका फाइव बाई फाइव। तो देखो फाइव से ये फाइव कट जाता है, वन जा वन जा में, तो वन बाई वन क्या आ जाता है, यही वन आ जाता है। इतनी बात आपके दिमाग में चली गई होगी, अभी बोलने वाला था खोपड़िया माँ।
है ना। इतनी बात तो खोपड़िया में चली गई होगी कि ये आखिर वन कैसे, तो फाइव बाई फाइव यहाँ लिखते हैं तो ये फाइव से फाइव कट जाता है, तो वन बाई वन का मतलब ये वन हो जाता है। इतनी बात समझ में आई। चलो तो हमें हमें क्या शो करना है, नंबर लाइन पे थ्री बाई फाइव दिखा, तो थ्री बाई फाइव कहाँ है, ये रहा थ्री बाई फाइव, कहाँ है, ये रहा थ्री बाई फाइव, दिख रहा है आपको, ये रहा थ्री बाई फाइव, ठीक है। तो ये थ्री बाई फाइव क्या हो गया, ये इसका आंसर हो गया। ये नंबर लाइन पे हमने दिखा दिया। तो जीरो और वन के बीच में बना कब, जब ये छोटा था तब, तो ये रहा थ्री बाई फाइव हमने दिखा दिया, ठीक है। अब चलो फटाफट से मूव करते हैं अगले प्रॉब्लम की तरफ, प्रॉब्लम नंबर टू पे। प्रॉब्लम नंबर टू ये रहा, देखो जरा अगला दिया है सिक्स बाई फाइव। तो इस बार ये क्या है, ऊपर वाला क्या है, ग्रेटर है, ठीक है, और नीचे वाला क्या है, स्मॉलर है, ठीक है। कंडीशन याद रखना। अभी इसमें क्या था, ये छोटा था, ये बड़ा था, और इसमें क्या हो रहा है, ये ग्रेटर है और ये स्मॉलर है, तो इसका कंडीशन क्या होगा, ये पहला वाला तो बना चुके, अब दूसरा नंबर बनाते हैं। तो जब भी ऊपर वाला ग्रेटर नीचे वाला स्मॉलर है तो सबसे पहले आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करना है, ठीक है। तो फाइव को आप सिक्स में डिवाइड दोगे तो कितने जा में जाएगा, फाइव वन जा फाइव, नीचे में आ गया वन, सिक्स में से फाइव गया तो वन, तो क्या हो जाएगा one whole one by five, ठीक है। ऐसे ही बदलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन में, है ना, मिश्रित भिन्न बोलते हैं उसको, मिक्स्ड फ्रैक्शन को मिश्रित भिन्न। तो सिक्स बाई फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स बाई फाइव को यहाँ पे लिख रहा हूँ अब, सिक्स बाई फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं, one whole one by one whole one by five, ऐसे लिख सकते हैं। इतनी बात समझ में आई। चलो अब फटाफट से इसका ग्राफ खींच लेते हैं। ग्राफ मतलब कि इसका नंबर लाइन पे देख लेते हैं फटाफट से, ऐसे खींच लिया हमने, ठीक है। चलो यहाँ पे मैंने एक, मैं यहाँ पे निशान लगा दिया, यहाँ लिख दिया जीरो, इधर में आपका रहता है कौन सा नंबर, माइनस का नंबर रहता है, और इधर जीरो के इधर साइड में इस साइड पे, ठीक है, ये आपका लेफ्ट साइड होता है, ये लेफ्ट होता है, L E F T left, और यहाँ पे होता है राइट, ठीक है, इधर क्या होता है राइट, राइट साइड होता है, ठीक है। तो जीरो के राइट साइड में आपका क्या चलता है, पॉजिटिव नंबर चलता है, ठीक है। मैं यहाँ लिख दिया पॉजिटिव नंबर, और इधर में क्या चलता है निगेटिव नंबर, यहाँ प्लस लिख दे रहा हूँ ताकि आपको पता रहे। चलो अब फटाफट से मेरा कहाँ तक आया है, one whole one by five, तो मेरा जो मैंने यहाँ पे वन मार्क कर लिया, ठीक है, और यहाँ पे मैंने टू मार्क कर लिया, इसके और आगे आगे, यानी कि ये प्लस का वन है, ये प्लस का टू है, याद रहे ये प्लस का वन है और ये प्लस का टू है, और इधर में क्या होता है आपका माइनस का वन, ठीक है, इसी तरह से माइनस का टू, और ये चलता चला जाएगा। ये एरो का मतलब क्या है, अनंत तक चलेगा, ठीक है, इनफाइनाइट तक। ये एरो का मतलब क्या होता है, तीर का निशान का मतलब क्या होता है कि अनंत तक जाएगा दोनों तरफ, ठीक है। हमें तो जो मतलब है अब उससे काम करना है, पहले मैं बता दिया, ये सब नॉलेज आपको रहना जरूरी है कि जीरो के राइट साइड में प्लस वाला होता है, जीरो के लेफ्ट साइड में माइनस वाला होता है, ठीक है। मेरा ये नंबर क्या है, सिक्स बाई फाइव प्लस में है, मेरा क्या आया है one whole one by five, क्योंकि ये ग्रेटर था ऊपर वाला, नीचे वाला स्मॉलर था, तो हमने पहले इसको किस में चेंज कर लिया, मिक्स्ड फ्रैक्शन में, किसमें, मिक्स्ड फ्रैक्शन में।
ठीक है, एक एक बातों को बताते जा रहा हूँ। मैंने पहले चेंज कर लिया, मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लिया, यानी कि मिश्रित भिन्न में चेंज कर लिया। क्या आया है मेरा वन, तो देखो जीरो से वन तक तो पहुंच गया। अब आगे क्या बना है वन बाई फाइव। तो देखो ये जीरो और वन के बीच में तो नहीं बनेगा क्योंकि ये वन का सफ़र तय कर चुका है। ठीक है, जीरो से वन तक का सफ़र। हमारा ग्राफ, हमारा जो नंबर लाइन खींचो खींचूंगा मैं, वो किसके बीच में होगा, ये जीरो और टू के बीच में होगा। किसके, ये सॉरी वन और टू के बीच में होगा, क्योंकि ये वन जो आया है ना, ये वन यहाँ तक सफ़र तय कर लिया उसने, अब आगे जा रहा है, ये ये आगे जा रहा है, तो यानी कि ये आपका कितने पार्ट में, वन और से लेकर टू तक ये कितने पार्ट में बटेगा, ये लाइन फाइव पार्ट में। मैंने कहा लाइन बांटने का कैसे डिसीजन मिलता है आपको कि लाइन कितने पार्ट में बटेगा, वो पता चलता है आपको जितना डिनोमिनेटर, जितना हर में लिख रहता है उतना ही पार्ट में बटता है। तो ये रहा one, one part, two part, three part, ठीक है, वन, देखो वन टू थ्री, और ये रहा, थोड़ा सा अच्छे से बांट देता हूँ, ठीक है, one part, two part, three part, ये हो गया फोर और ये फाइव। देखो वन, यहाँ से, यहाँ से यहाँ वन, यहाँ से यहाँ टू, यहाँ से यहाँ थ्री, यहाँ से यहाँ फोर और यहाँ से यहाँ फाइव, ठीक है, इस पर फाइव आ गया। तो इसको क्या लिखने वाले हैं, यहाँ से अब फिर से शुरू होगा वन बाई फाइव, फिर क्या टू बाई फाइव, यहाँ पे थ्री बाई फाइव, ये जो लाइन मैंने खींचा इसके ठीक नीचे में थ्री बाई फाइव, यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर बाई फाइव, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको मिटा लेता हूँ, ठीक है, ये जो प्लस का लिखा हूँ इसको मिटा लेता हूँ। चलो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री बाई फाइव हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर बाई फाइव, ये वाला लाइन का, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव बाई फाइव, तो देखो फाइव बाई फाइव कट गया तो वन बाई वन आया, तो देखो क्या आ जाएगा वन, तो यहाँ से यहाँ वन, यहाँ से यहाँ वन है और ये वन प्लस ये वाला वन तो टू बन जाएगा फिर से, समझ में आया। यहाँ से यहाँ तो वन है ही और ये वाला वन, अब प्लस में ये वन बाई वन आया, इसका मतलब वन है, तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा, ये टू जनरेट हो जाएगा, टू बन के आएगा। समझ में आया ये कैसे होता है। हमें क्या दिखाना है, हमें दिखाना था ये वाला सिक्स बाई फाइव को दिखाना था, तो क्या हो गया one whole one by five, तो ये वन, ये वन बाई ये वन हो गया और वन बाई फाइव यहाँ पे है, ये वाला दिख रहा है आपको, मैं सर्कल कर दिया, ये वन बाई फाइव। तो इसका मतलब इस, ये इस प्लेस को, इस जगह को आप किस नाम से जानोगे, इस जगह को जानोगे आप सिक्स बाई फाइव के नाम से, ठीक है। ये वाला जगह किस नाम से जाना जाएगा, सिक्स बाई फाइव के नाम से। बस ये आंसर हो गया, क्लियर है, ये क्या हो गया आंसर। एक एक चीज़ों को मैं बहुत बारीकी से बता रहा हूँ, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटर ये सब चीज़ करते चलना। चलो अब अगला है तीसरा नंबर सेवन बाई एट। अभी तक हमने दो प्रॉब्लम देख लिए, ये छोटा था, ये ग्रेटर था, ये स्मॉलर था, ये ग्रेटर था। इसमें क्या था, ये ग्रेटर था, ये स्मॉलर था, ये दोनों कंडीशन देख लिया। इस बार क्या है, ये स्मॉलर है और ये ग्रेटर है, तो ये पहला जो बताया था प्रॉब्लम, ठीक है, स्मॉलर और ग्रेटर वाला, उस पर बनेगा। लेकिन मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको, छोड़ूंगा थोड़ी ना। मैं यहाँ पे तीसरा नंबर बताता हूँ कैसे आपको खींचना है। जैसे ही आपको छोटा ऊपर दिखे और नीचे ग्रेटर दिखे तो आपको तुरंत फटाक से क्या करना है, लाइन ड्रॉ करना है। यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया जीरो, जीरो और यहाँ पे कर लिया मैंने वन, ठीक है। तो मैंने कहा कि जब भी स्मॉलर रहेगा ऊपर और नीचे में क्या रहेगा, ग्रेटर रहेगा, तो आपको क्या करना है, एक जीरो और वन के बीच में बनेगा, जीरो और वन के बीच में बनेगा आपका क्या, ग्राफ, जीरो और वन के बीच में बनेगा। किसके किसके बीच में, जीरो और वन के बीच में। अब फटाफट से अब जीरो से वन तक का ये जो जब भी आप डिस्टेंस लेना ना, तो देखना कि डिनोमिनेटर कितना है, तो एट है, तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ेगा। जैसे मान लो कि टू है तो टू में इतना लेना, ठीक है, डिनोमिनेटर अगर टू है तो टू में इतना लेंगे। अगर मान लो डिनोमिनेटर एट है तो थोड़ा सा बढ़ा के लेंगे, जीरो और वन का बीच का गैप जो है, दूरी जो है, थोड़ा बढ़ा के लिखेंगे ताकि कॉपी में हमें बनाते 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 बने, ठीक है। तो चलो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वन मार्क कर लिया, ये वन हो जाएगा, ये टू, एट पार्ट में बांटना है, वन टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, ये हो गया सिक्स, ये हो गया सेवन और ये हो गया एट। देखो आप ध्यान से, अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इधर में आपका पॉजिटिव होता है और इधर में क्या होता है, निगेटिव वाला होता है, ठीक है। यहाँ पे जीरो, इधर में क्या चलता है आपका निगेटिव नंबर चलता है, माइनस वन माइनस टू ऐसे चलता है, क्योंकि नंबर लाइन पे दिखाना है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाई एट, देखो जो डिनोमिनेटर में वो डालना पड़ेगा। यहाँ ये वाला क्या हो जाएगा टू बाई एट, ये वाला क्या हो जाएगा थ्री बाई एट। अगर आप ये सीख रहे हो ना तो बेटा एक थम्स अप कर देना और लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों को और पढ़ाना आप भी, फोर बाई एट है, क्योंकि इस, इस तरह से तो मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं मिलने वाला है। सिक्स बाई एट और ये रहा सेवन बाई एट, क्लियर है। तो मेरा लास्ट में यहाँ पे मिला मुझे क्या, सेवन बाई एट, यहाँ पे मिला, मैं सर्कल कर देता हूँ इसको, जहाँ पे मिला मुझे सेवन बाई एट, कहाँ मिला सेवन बाई एट, तो मैंने कहा कि यही क्या हो जाएगा आपका सेवन बाई एट और यही क्या हो जाएगा, आपने दिखा दिया नंबर लाइन पे, ये क्या हो गया नंबर लाइन पे आपका दिखा दिया आपने। अब फटाफट से चलते हैं, तो तीनों प्रॉब्लम हो गए इसके। ये देखो ये सेकंड नंबर प्रॉब्लम था, ये फर्स्ट था, ये सेकंड था, ये थर्ड था आपका, ओके। अब चलो अब चलते हैं अगला नंबर प्रॉब्लम। अगला नंबर प्रॉब्लम ये रहा question number two. Question number two क्या कह रहा है कि write this rational number in the form of integer. Integer के फॉर्म में मुझे बता, आपको लिख के दिखाना है कि क्या होगा। तो देखो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, इंटीजर का मतलब होता है कि या तो पॉजिटिव नंबर रहेगा या तो निगेटिव नंबर रहेगा। तो चलो एट बाई वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, केवल एट, क्योंकि नीचे में वन लिखा है तो कोई मीनिंग नहीं है। और ये कैसा नंबर है, पॉजिटिव। तो इंटीजर पहले जानो कि इंटीजर का मतलब होता है कि पॉजिटिव नंबर और निगेटिव नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटीजर बोलते हैं। क्लियर है, ठीक है। इंटीजर का मतलब क्या होता है, पॉजिटिव नंबर और निगेटिव नंबर। अब बात आती है कि कैसा पॉजिटिव नंबर, बिल्कुल एग्जैक्ट यूनिट यूनिट नंबर होना चाहिए। यूनिट नंबर इससे ठीक पहले वाले में मैं पढ़ाया था, है ना, कि नीचे में वन होना चाहिए। अगर ये एट बाई सेवन हो जाएगा, मान लो ये एट है और नीचे में और कोई आ जाता है, मान लो सेवन है, एट बाई सेवन हो गया, तो क्या ये इंटीजर होगा? बिल्कुल नहीं मेरे बच्चे, ये इंटीजर नहीं होगा। ये क्या हो जाएगा, ये आपका या तो रेशनल नंबर बोलोगे या तो इसको फ्रैक्शन बोलोगे। क्लियर हुआ समझ में? तो वन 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 इंटीजर होने के लिए नीचे में one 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 का होना जरूरी है। और क्या जरूरी है, या तो पॉजिटिव ना होना चाहिए या फिर निगेटिव होना चाहिए। तो एट बाई सेवन रहेगा तो इसका मतलब ये इंटीजर नहीं होगा। क्लियर है? इतनी बातें आपके माइंड में चली गई होगी। चलो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, इंटीजर पहले इससे फैमिलियर हो गए, इससे परिचय बना लिया। अब चलो एट बाई वन का क्या हो जाएगा, केवल एट हो जाएगा। एट बाई वन का क्या हो जाएगा, केवल एट हो जाएगा। एट बाई वन का केवल क्या हो जाएगा, एट। ठीक है, अब माइनस ट्वेल्व बाई वन का क्या हो जाएगा, minus twelve answer. Twenty by one, ये देखो पॉजिटिव नंबर है तो क्या हो जाएगा, केवल twenty. Minus thirty nine by one तो क्या हो जाएगा, माइनस का थर्टी नाइन। क्लियर है? फिफ्टी नाइन कैसा है, पॉजिटिव है तो ये क्या हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। नीचे में वन छुपा रहता है हमेशा। मैंने शुरू से, यदि आपने मुझे आ, मतलब मुझसे पढ़ना स्टार्ट किया है तो मैंने हर बार बताया है कि नीचे में वन छुपा रहता है, और वन तो ऐसा है कि सब जगह छुपा रहता है। देखो अगर मैंने कहा, आगे बताता हूँ, चलो ठीक है, यहाँ पे रहने देते हैं। ये प्रॉब्लम नंबर टू आपका कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं प्रॉब्लम नंबर थ्री पे। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटर, प्रॉब्लम नंबर थ्री को देख लो जरा एक बार, क्या दिया हुआ है यहाँ पे। लिखा हुआ है कि show the integers integer sorry show the largest number in the following pair of number. कह रहा है कि आपको ये बताना है कि इन दोनों नंबर में से कौन ग्रेटर है। लार्जर मतलब क्या होता है, ग्रेटर। लार्जर मतलब क्या होता है, ग्रेटर नंबर। ठीक है, या पेयर मतलब, पेयर कब भी कब लगता है, दो लोग जब रहते हैं तो पेयर बोलते हैं उसको, जैसे जूते का पेयर, कान के रिंग का पेयर, है ना। ठीक है, ठीक है, उसी तरह से पेयर है। तो ये एक नंबर यहाँ है, एक नंबर यहाँ है, इसका मतलब क्या है, ये पेयर है। अब इसमें से आपको बताना है कि कौन ग्रेटर है, कौन क्या है, लार्जर है, लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट है यानी कि ग्रेटर है, कौन बड़ा है। ठीक है, चलो तो फाइव बाई नाइन एंड जीरो में कौन ग्रेटर है। ठीक है, तो चलो इसको हम लोग फटाफट से देखते हैं। देखो बेटा फाइव बाई नाइन ये कुछ ना कुछ तो है, ठीक है, कुछ ना कुछ तो नंबर है, और ये तो पूरा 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 जीरो है, लेकिन ये कैसा नंबर है, ये आपका कैसा नंबर है, ये पॉजिटिव नंबर है। क्लियर है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, कौन ग्रेटर हो जाएगा, फाइव बाई नाइन। ठीक है, तो मेरा बनाने का जो तरीका है उससे मैं एक बार दिखा देता हूँ। मान लो फाइव बाई नाइन है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, एंड एंड आपका जीरो है, तो जीरो के नीचे कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है। जीरो बाई वन का मतलब क्या होता है, जीरो ही होता है, तो जीरो के कुछ नहीं है तो वन है।
तो मेरा जो बनाने का तरीका है मैं आपको वो बता देता हूँ, है ना। आपके अब स्कूल में देख लेना किस तरह से आपको टीचर बताते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये वन को इधर भेज देता हूँ और नाइन को इधर भेज देता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई। चलो तो ये वन इंटू फाइव इधर में क्या हो जाएगा, वन इंटू फाइव, ठीक है। और ये नाइन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो मल्टीप्लाई नाइन, क्या है। तो देखो फाइव वन जा फाइव, जीरो नाइन जा जीरो। तो देखो मुझे एक बात बताओ, किधर साइड वाला ग्रेटर आया, इधर साइड वाला आया कि इधर साइड वाला आया, किधर साइड वाला आया? तो आपका इधर साइड वाला आया ग्रेटर, किधर, इधर साइड वाला। तो इधर साइड में कौन है, फाइव बाई नाइन है। इधर साइड में कौन है, फाइव बाई नाइन, यानी कि फाइव बाई नाइन क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, five by nine is greater, five by nine is greater. Clear हुआ, हो गया, बन गया। उसी तरह से ये प्रॉब्लम नंबर पहला था, अब प्रॉब्लम नंबर दूसरा बनाते हैं, ठीक है। चलो देखो जरा, माइनस सिक्स बाई सेवन लिखा मैंने, minus six by seven and and लिखा, और ये जीरो है तो जीरो बाई मैंने वन कर लिया, नीचे में कुछ नहीं है तो वन, फिर से इसको इधर भेज देते हैं और सेवन को इधर भेज देते हैं, ठीक है। अब देखो ये वन है तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे इस तरफ आएगा तो one multiply minus six, clear है, वन मल्टीप्लाई माइनस सिक्स हो गया, ठीक है। और इधर में क्या हो जाएगा, जीरो मल्टीप्लाई सेवन, ये सेवन जाएगा उधर की तरफ, वन चला गया इसकी तरफ, तो देखो माइनस में वन, देखो अब साइन का मैं मल्टीप्लाई बता देता हूँ, प्लस मल्टीप्लाई माइनस तो क्या होता है माइनस, क्लियर है। और माइनस मल्टीप्लाई प्लस तो क्या होता है माइनस। अब माइनस को मल्टीप्लाई करोगे माइनस के साथ तो क्या होता है प्लस, ठीक है। और प्लस को मल्टीप्लाई करोगे प्लस के साथ तो क्या आता है प्लस। ये ये जो है ना, मैं ना आ, मतलब रटते रटते ना इतना रट रटा हूँ, मतलब आप लोग को पढ़ाने के लिए इतनी दफ़ा ये मैंने पढ़ाने की कोशिश किया है, तो उस चीज़ को क्या कि साइन का मल्टीप्लाई करते आना चाहिए। तो देखो ये वन कैसा नंबर है, पॉजिटिव है, तो प्लस माइनस, तो देखो प्लस को पहले मल्टीप्लाई करोगे माइनस से तो क्या आएगा माइनस में, तो क्या आएगा माइनस का सिक्स आ गया, और जीरो मल्टीप्लाई सेवन तो क्या हो जाएगा सेवन, ठीक है, जीरो मल्टीप्लाई सेवन। अब चलो मुझे एक बात बताओ, सॉरी जी जीरो मल्टीप्लाई सेवन सेवन नहीं आएगा मेरे बच्चे, जीरो आएगा, है ना, मैं भी क्या कर रहा हूँ, ओके। जीरो मल्टीप्लाई सेवन क्या आ जाएगा, जीरो आएगा, ओके। मुझे एक बात बताओ कि माइनस का छः रुपये उधारी में है और एक व्यक्ति है जो छः रुपये उधारी में है और एक व्यक्ति है जो उधारी है ही नहीं, कुछ भी नहीं है, है ना, वो उधारी है ही नहीं, तो कौन इसमें से ज़्यादा मजबूत है, क्लियर है। तो आप बोलोगे कि सर जीरो, और देखो नंबर लाइन पे भी देखो जरा, मैं नंबर लाइन पे इसको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। यहाँ है जीरो, ठीक है, और क्योंकि आपके हो सकता है स्कूल में नंबर लाइन पे दिखाया जाए, ठीक है। ये माइनस का वन, ये माइनस का टू, माइनस का थ्री, ऐसे करते करते माइनस का फोर, माइनस का फाइव, माइनस का सिक्स, मान लो ऐसे है, ठीक है। तो मुझे एक बताओ, ये माइनस का सिक्स तो इधर में जीरो और ये जीरो है, ठीक है। तो याद रखो कि जीरो के पास में ये जीरो है यहाँ पे, इसका मतलब याद रहे कि जो जीरो के पास में है ये जीरो के पास में ही है, ठीक है। इधर में क्या होता है प्लस का वन, इधर में क्या होता है प्लस का टू, इधर में क्या होता है प्लस का थ्री, इधर में क्या होता है प्लस का फोर, ठीक है। तो ये देखो जीरो से क्या है दूर है, इसका मतलब ये छोटा है। याद रहे जो जीरो से जितना इधर लेफ्ट साइड में दूर रहता है उतना ही छोटा होता है, है ना। और ये राइट साइड का नियम होता है कि जो जीरो से जितना दूर होता है, जितना मतलब दूर चला जाएगा उतना ही ग्रेटर होता चला जाएगा, ठीक है। तो मुझे बताओ ये छः रुपये उधारी में है और ये उधारी में नहीं है, तो इसका मतलब ग्रेटर कौन है, इधर वाला। कौन है ग्रेटर, इधर वाला। तो मेरा आंसर क्या होगा, मेरा आंसर कौन होगा, जीरो जो है क्या है ग्रेटर है माइनस सिक्स बाई सेवन। तो और ये भी याद रखना कि माइनस का कोई भी नंबर जीरो से छोटा होता है। इतनी बात समझ में आई, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, निगेटिव का यानी कि माइनस का ऋणात्मक संख्या जो भी होता है वो हमेशा छोटा होता है, यानी कि स्मॉलर होता है किससे, जीरो से। इतनी बात समझ में आई, यानी कि जीरो जो है वो निगेटिव नंबर से हमेशा बड़ा रहता है, जीरो ग्रेटर रहता है, जीरो बड़ा रहता है हर एक दुनिया के निगेटिव नंबर से, ठीक है। तो कौन वाला आया, तो ये जीरो ग्रेटर आया, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा जीरो। इसका आंसर क्या होगा, जीरो is greater. समझ में आया, जीरो is greater, ठीक है, क्लियर हुआ। अब चलो अब तीसरा और चौथा अगले स्लाइड में देखते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं यहाँ पे, ये तो हमने देख लिया, ये भी देख लिया, तीसरा को देखते हैं। देखो लिखते हैं यहाँ पे फिर से वही, ये कौन सा है तीसरा नंबर प्रॉब्लम, क्या माइनस फाइव बाई थ्री, क्या है minus five by three and seventeen by minus ten, यही है। फिर क्या कर देते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, ये इसके पास जाएगा और ये थ्री सेवनटीन के पास जाएगा, ठीक है। मेरे पास जो तरीका है मैं उससे बता रहा हूँ। तो minus five multiply minus ten, जब भी आपको दो फ्रैक्शन दिया रहे है ना, दो आपको क्या दिया रहे, रेशनल नंबर दिया रहे, अब वो पूछे कि बताओ कि दोनों में कौन आपका क्या है ग्रेटर है, है ना। ये दो जो दो फ्रैक्शन यानी कि दो रेशनल नंबर जब दिया रहेगा तब आपको इस तरह से मेरा तरीका ये काम करेगा। तो ये इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई होने के लिए और ये थ्री चला जाएगा उधर, तो ये इधर लिख देते हैं सेवनटीन मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है। माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस क्या होता है प्लस। मैंने अभी अभी पीछे के साइन में बताया है कि माइनस, देखो माइनस को मल्टीप्लाई करोगे माइनस के साथ तो क्या होता है प्लस, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि साइन का मल्टीप्लाई जानना जरूरी है। तो प्लस में हो गया तो फाइव टेन जा, देखो फाइव टेन जा फिफ्टी, हो गया इधर का। अब देखो सेवनटीन थ्री जा क्या होता है, सेवनटीन थ्री जा सत्रह तिया इक्यावन, ठीक है, क्लियर हुआ। अब बताओ कि ये 51 है, सॉरी ये 50 है और ये 51 है, किधर वाला ग्रेटर आया, इधर वाला ग्रेटर आया, इधर वाला। तो इधर वाले में इस साइड में कौन है, इस साइड में है सेवनटीन बाई माइनस टेन। किधर वाला ग्रेटर आया, इधर वाला 51 इधर की तरफ है, इधर वाला ग्रेटर आया, तो इधर साइड में कौन है, seventeen by ten, seventeen minus ten. तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, क्या हो जाएगा इसका, क्या seventeen by minus ten is greater, है ना। बस यही निकालना था, लार्जर लार्जेस्ट, ये हो गया तीसरा का, ठीक है। अब देख लेते हैं चौथा का, ठीक है। तो देखो सेम वैसे ही बना रहे हैं, ये क्या लिखा हुआ है, six by five and minus का थर्टीन बाई माइनस का एट। देखो अब ध्यान से समझो जरा, माइनस का, चलो आप चाहो तो ये माइनस को माइनस को काट भी सकते हो, माइनस और माइनस को क्या कर सकते हो, उड़ा भी सकते हो, काट भी सकते हो, अगर नहीं चाहोगे तो भी से। चलो मैं एक काम करता हूँ, माइनस को माइनस को उड़ा देता हूँ, ये माइनस और ये माइनस उड़ गया, तो क्या बन गया, ये एट पॉजिटिव है और ये थर्टीन पॉजिटिव ही है, क्लियर है। तो एट जाएगा इधर की तरफ, ठीक है, एट जाएगा इधर की तरफ सिक्स की तरफ, और फाइव भागेगा थर्टीन की तरफ। अब ये पॉजिटिव हो चुका है नंबर, निगेटिव नहीं रहा, तो इधर में क्या हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई एट, ठीक है, और इधर में क्या बचेगा थर्टीन मल्टीप्लाई फाइव, ये इधर मल्टीप्लाई हो गया, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट, इधर में क्या आ जाएगा सिक्सटी फाइव। अब मुझे बताओ किधर वाला ग्रेटर आया, इधर साइड में, है ना, सिक्सटी फाइव ग्रेटर आया, इसका मतलब ये माइनस थर्टीन बाई और ये इधर साइड में, तो उसी साइड को हमें देखना है, तो minus thirteen by minus eight ये क्या है, ग्रेटर है, तो क्या हो जाएगा minus thirteen by minus eight आपका क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा, या फिर लार्जेस्ट लिख सकते हो, ग्रेटर। इतनी बात समझ में आई, ये मेरा समझाने का तरीका था, ठीक है। अब इसी को आपको नंबर लाइन पे बताता तो नंबर लाइन पे आप देख लेते कि कैसे कैसे आपको उसको करना था, ठीक है। चलो अब ये हो गया, अब फटाफट से तीसरा हो गया, अब चौथा नंबर पे आते हैं, ठीक है। अब ये रहा चौथा नंबर प्रॉब्लम, ठीक है। चौथा नंबर प्रॉब्लम देखो लिखा हुआ है कि what should be added to numerator, है ना, नोमिनेटर में क्या ऐड किया जाए ऑफ फोर बाई नाइन, यानी कि फोर बाई नाइन जो है एक रेशनल नंबर है, इसके नोमिनेटर में क्या ऐड किया जाए to get two by three, कि आपको प्राप्त हो जाए टू बाई थ्री प्राप्त हो जाए। तो इस तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व, सॉल्व करने के लिए आप क्या करते हैं, ऐसे लिखते हैं फोर बाई नाइन आपने लिख लिया। अब कह रहे हैं कि नोमिनेटर में क्या ऐड किया जाए, यहाँ पे कह रहे हैं कि क्या ऐड किया जाए कि ये टू बाई थ्री बन जाए, क्या बन जाए टू बाई थ्री। तो मान लो कि मुझे नहीं पता है तो मैं मान लूँगा यहाँ पे एक्स, मान लो कि फोर प्लस नोमिनेटर में ये ऊपर वाले को अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर, ऊपर वाले को नोमिनेटर, नीचे वाले को डिनोमिनेटर, ऐसे ही बोलते हैं इंग्लिश में।
तो नहीं पता है मुझे क्या ऐड किया है, तो मैं मान लिया एक्स, ठीक है। आप क्या कर देते हैं, क्रॉस टू गेट, गेट यानी कि प्राप्त हो जाए, तो इसलिए इक्वल का साइन दे दिया मैंने। जब भी ऐसा गेट लिखा रहे या इज लिखा रहे, है ना, two is two by three, तो गेट रहे चाहे इज लिखे, तो इसका मतलब इक्वल के बगल का बातें कर रहा है, इक्वल टू की बातें कर रहा है, तो टू बाई थ्री हो गया। आप क्या करने वाले हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये थ्री जाएगा एक्स के पास, ठीक है, ये थ्री जाएगा एक्स के पास और ये नाइन जाएगा टू के पास। इतनी बात समझ में आ गई? यस सर, समझ में तो आ गई, बहुत अच्छा, आप तो बहुत अच्छा बता रहे हो। चलो देखो जरा, तो ये थ्री क्या हो जाएगा, फोर प्लस एक्स हो गया यहाँ पे, और इधर में क्या हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई नाइन, ये टू ये नाइन चला गया उसके पास, क्रॉस मल्टीप्लाई बोलते हैं, त्रियक गुना, ठीक है, ये हो गया। अब देखो थ्री से फोर में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, अब ये प्लस प्लस तो ये प्लस, क्योंकि साइन का मल्टीप्लाई बता चुका हूँ, three into x three x हो गया, इक्वल टू नाइन टू जा क्या होता है एटीन। अब चलो ये उधर जाके क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो ये थ्री एक्स यहीं रह गया और ये एटीन अपनी जगह पे, और ये ट्वेल्व उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। क्लियर है? ये सब जब इक्वेशन पढ़ाया हूँ ना, जब समीकरण पढ़ा रहा था तो उस समय ये एक एक चीज़ों को बहुत बारीकी से बताया हूँ कि ये उधर जाता है तो साइन चेंज हो जाता है, ट्वेल्व उधर गया तो साइन चेंज हो गया। अब चलो थ्री एक्स इक्वल टू क्या हो गया, एट सिक्सटीन, एटीन में से ट्वेल्व गया तो क्या बच गया सिक्स, अठारह में से बारह गया तो छः। तो अब ये क्या है, ये थ्री क्या है, एक्स का कॉफिशिएंट है, मुझे एक्स ही तो निकालना है कि यहाँ पे क्या आपको जोड़ा जाए कि टू बाई थ्री हो जाए। तो देखो यहाँ एक्स निकाल तो एक्स को अकेला करना पड़ेगा, एक्स का ये थ्री क्या है, कॉफिशिएंट है, कॉफिशिएंट जब इक्वल के इधर आता है तो नीचे चला जाता है, साइन वाइन चेंज नहीं होता इसका। गुणांक जब कॉफिशिएंट मतलब होता है गुणांक, गुणांक जब इक्वल के इधर जाता है तो वो नीचे चला जाता है, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा सिक्स बाई थ्री। अब ये कट रहा है, थ्री वन जा और थ्री टू जा, तो टू बाई वन का मतलब क्या हो गया, एक्स इक्वल टू क्या आ गया, एक्स इक्वल टू आ गया टू। समझ में आया, एक्स इक्वल टू क्या आ गया टू, तो यही क्या हो जाएगा आंसर, यही क्या हो गया आंसर। एक बार करके देख लो कि मेरा टू बाई थ्री आता है कि नहीं। चलो ये था ना आपका, ये था, ये था फोर प्लस क्या था x by nine equal to two by three. ये हम लोग चेक कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं चेक कि सच में मेरा आंसर सही आया है कि नहीं, ठीक है। तो चलो x का वैल्यू क्या आया है, x का वैल्यू आया है टू, तो टू रख दिया और ये नाइन, और इधर में तो टू बाई थ्री है ही, ये अपना टू बाई थ्री इधर का करके आना चाहिए, two by three two by three आना चाहिए, तो फोर प्लस टू क्या आता है सिक्स, और ये नाइन इक्वल टू, सर कहाँ आ रहा है सर, देखो बेटा ध्यान से कट रहा है, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, थ्री के टेबल से दोनों तो two by three equal to क्या आ गया, two by three equal to two by three नहीं आ गया दोनों तरफ, यानी कि मेरा आंसर जो एक्स इक्वल टू टू निकला है ये बिल्कुल सही आया है मेरे बच्चे।
तो मेरे बच्चे, यदि आपको पसंद आ रहा है, यदि आप पढ़ने में आनंद की अनुभूति कर रहे हैं तो एक थम्स अप हो जाना चाहिए। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन नंबर फोर था, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव, अच्छा आपको इसको नहीं लिखना है, क्या मैंने कहा, ये मैं आपको समझाने के लिए बताया हूँ, आपको यहाँ तक ही लिखना है ये, है ना, कि वो, आ, वो नंबर क्या होगा, वो नो, मतलब क्या ऐड किया है तो वो क्या होगा, एक्स होगा टू, यही आंसर होगा आपका। ये बताया हूँ कि आपका आंसर सही आया जांचने के लिए, इसको आपको कॉपी में नहीं लिखना है, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं, अब क्वेश्चन नंबर फाइव पे, क्योंकि आप क्या करते हो, जब आप कॉपी में नोटबुक में लिखते हो ना तो सब कुछ सबको टिप देते हो, ये भी लिख लो ये भी लिख लो, ऐसे नहीं मेरे बच्चे, जो पूछा जाए वही काम करना है। वो एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बताता हूँ कि आपका आंसर कैसे चेक करोगे, है ना। हाँ चलो, क्योंकि ज़रूरी है। अब देखो क्या कह रहा है कि what should be subtract, इस बार सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम the denominator, इस बार डिनोमिनेटर में से करना है, ठीक है। कौन सा फ्रैक्शन में से, फाइव बाई सिक्स में से, और क्या आना चाहिए, टू गेट वन, वन आना चाहिए। तो देखो फिर से लिखता हूँ, यहाँ पे Solution में जाता हूँ, ठीक है। मैंने लिखा फाइव बाई सिक्स लिखा। अब कह रहा है कि इसमें से क्या घटाया जाए, इसके ये डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर में से घटाना है क्या कि आपको वन प्राप्त हो जाए, वन मिले। तो हमें नहीं पता है तो हम लोग मान लेंगे यहाँ पे एक्स, यहाँ के क्या मान लेंगे, एक्स मैंने लिखा है, क्या मान लिया, एक्स। तो इसके नीचे कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है, ये वन बाई क्या है, वन, ठीक है। एक बार फिर से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, या फिर मैं यहाँ पे इसको कुछ ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है। ओ मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी के सवारी शंभुनाथ रे। चलो यहाँ पे देखो क्या हुआ, मैंने लिखा यहाँ पे ये वन था तो वन तो था ही, लेकिन ये वन के नीचे में वन छुपा रहता है। मैं बोलते आ रहा हूँ कई वीडियो से, है ना, कई वीडियो से नहीं, डे वन से, पहला दिन से ये बोलते आ रहा हूँ कि वन छुपा रहता है नीचे, है ना, ठीक है। चलो तो देखो ये वन अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, तो इधर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई वन, जो है वो उसको लिख लो। इधर में क्या आ जाएगा, one multiply six minus x, ऐसे ही होगा। आपको तो यहाँ वाला निकालना है ना, एक्स वाला, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो चलो फाइव मल्टीप्लाई वन तो क्या हो जाएगा, फाइव ही रह जाएगा, और वन मल्टीप्लाई वन को मल्टीप्लाई करोगे पूरी दुनिया में किसी से भी तो वही का वही रह जाता है, ठीक है। तो सिक्स माइनस एक्स ही रह जाएगा। क्लियर हुआ। अब देखो ये माइनस का एक्स है, इसको उठा के इधर लाते हैं और फाइव को इधर भेज देते हैं, ठीक है। तो जब ये माइनस के एक्स को उठा के इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा, आपका प्लस में हो जाएगा, और ये फाइव को उठा के उधर ले जाओगे इस साइड में तो क्या हो जाएगा, ये फाइव प्लस में है यहाँ पे, लेकिन इधर लाओगे तो माइनस हो जाएगा। तो पहले इधर लाओ इसको, तो क्या हो जाएगा, ये एक्स पॉजिटिव हो गया, इधर में सिक्स मौजूद है पहले से, हम लोग फाइव को उठा के इधर ला जा रहे हैं, ले जा रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव। क्लियर है। तो x equal to क्या हो जाएगा, सिक्स में से फाइव गया वन, तो x equal to क्या हो गया, वन। ऐसे आपको आंसर निकालना है, अगर कोई बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक पे चल रहा है तो वैसे नहीं चलना, ओके, ठीक है। ये आपका तरीका है क्वेश्चन को बनाने का, ठीक है। तो ये हो गया। तो देखो यहाँ पे देखो घटाओ जरा, सिक्स में से एक्स के जगह पे यहाँ पे वन रखो, वन आया है ना, वन आया है तो वन रखो, तो सिक्स में से वन जाएगा तो क्या होगा फाइव, तो फाइव बाई फाइव बचेगा, तो फाइव से फाइव कट जाएगा तो वन ही तो आएगा। क्लियर हुआ? तो ये इस तरह से क्या हो गया, सॉल्व हो गया। क्लियर है? चलो क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि लास्ट प्रॉब्लम है, मैंने कहा था कि छोड़ूंगा ना तेरा साथ हो साथी मरते दम तक। हम्म, चलो question number six, the numerator of any fraction is two. ठीक है, कह रहा है कि जो नोमिनेटर है of any fraction is two, यानी कि मान लो कि two more than the denominator, यानी कि जैसे ये हो गया मेरा, ऊपर में नोमिनेटर होता है, नीचे डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। अब कह रहा है कि कह रहा है कि नोमिनेटर जो है वो दो ज़्यादा है, नोमिनेटर जो है वो दो ज़्यादा है, ठीक है, किससे, डिनोमिनेटर से। डिनोमिनेटर में जो भी है उससे ये ऊपर वाला जो भी है वो दो ज़्यादा है। अब कह रहा है कि if the numerator is five, अगर मान लो कि नोमिनेटर दिया हुआ है कि पाँच है, तो what will be the fraction, तो फ्रैक्शन क्या होगा, अब ध्यान से समझना। क्वेश्चन ने कहा कि जो ऊपर में है यहाँ पे नोमिनेटर में, वो इसमें दो ज़्यादा है नीचे में जो है, यानी कि ये थ्री होगा, तभी तो थ्री प्लस टू ये फाइव बन गया होगा। तो वही कह रहा है कि फ्रैक्शन क्या होगा, तो देखो निकल गया फाइव बाई थ्री क्या हो गया आंसर, टन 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 हो गया, ठीक है। <laughs> चलो मैं थोड़ा सा मस्ती करता हूँ, चलो कोई बात नहीं। तो मेरे प्यारे टमा-, प्यारे प्यारे टमाटरों, ये आपका बन गया एक्सरसाइज, वो ये होता है कंप्लीट। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, एक हो जाना चाहिए थम्स अप, एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिख के जाना। मेरे बच्चे कमेंट बहुत कंजूसी करते हो लिखने में, तो कमेंट जरूर लिख के जाना। और ये वीडियो को यहीं पे, और एक चीज़ और बोल दूं, यदि आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल, और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और बेल आइकन को तो ज़रूर ही प्रेस कर लेना। अब सॉरी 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 सॉरी, उसको प्रेस कर लेना, उसको दबा देना। ओके मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, अब चलता हूँ।